अशिक्षित को शिक्षा दे, अज्ञानी को दे ज्ञान, क्योंकि शिक्षा से ही बन सकता है मेरा देश महान। हेलो दोस्तों, मैं हूं अभिषेक अग्रवाल और स्वागत करता हूं आपका magnet brains के चैनल पर। आज इस वीडियो के माध्यम से मैं देश के हर व्यक्ति, हर नागरिक, फिर चाहे वो स्कूल प्रबंधन हो, चाहे कोचिंग प्रबंधन हो, चाहे स्कूल के टीचर्स हो या कोचिंग के टीचर्स हो, या उस स्कूल और कोचिंग में पढ़ने वाले लाखों करोड़ों विद्यार्थी हो, आज इस वीडियो के माध्यम से मैं उन सबसे और आपसे चंद सवाल पूछना चाहता हूं। और मैं इस सवालों का कोई जवाब नहीं चाहता, मैं नहीं चाहता कि आप इन सवालों का कोई जवाब दें या कोई टेस्ट हो रहा है यहां पर। मैं बस इतना चाहता हूं कि इन सवालों के बारे में आप सोचें, इन सवालों को गौर करें और खुद यह निर्णय लें कि क्या सही है और क्या गलत है। सवाल यह उठता है कि जिस देश में सामाजिक तौर पर जो देखा जाता है कि शिक्षा हर नागरिक की एक बुनियाद है, शिक्षा हर व्यक्ति, हर विद्यार्थी का एक मौलिक अधिकार है। मतलब अगर हम एजुकेशन को समझें तो इंसान और जानवर में जो अंतर पैदा करता है वो एजुकेशन होता है। दुष्ट और सज्जन व्यक्ति में सामाजिक तौर पे जो डिफरेंस क्रिएट करता है वो एजुकेशन होता है। और जहां इस जिस देश में एजुकेशन और शिक्षा इतनी अहम होती है, मतलब वो कहते हैं ना, अभी तक हम तीन चीजें मानते थे कि हर इंसान के लिए जरूरी क्या है, रोटी, कपड़ा और मकान। अब इसमें एक, इस श्रेणी में एक शब्द और हमें जोड़ना है, रोटी, कपड़ा, मकान और शिक्षा। अब ये चार स्तंभ होते हैं जो हर एक व्यक्ति के व्यक्तित्व के लिए, उसकी रोजमर्रा की जिंदगी को चलाने के लिए, उसके एक सामाजिक तौर पर एक सज्जन व्यक्ति कहलाने के लिए ये वो चार स्तंभ होते हैं जो सबसे अहम होते हैं, जो सबसे जरूरी होते हैं और ये बुनियादी होते हैं। और जिस देश में ये शिक्षा जो चौथा स्तंभ है, जो सबसे बुनियादी है, सबसे जरूरी है, वहां लाजमी है कि कुछ सवाल उठते हैं। सवाल ये उठते हैं कि इस शिक्षा को कई लोगों ने अपना व्यवसाय, अपना बिजनेस, मतलब कहना चाहिए अपना धंधा बना लिया है। मतलब उन लोगों को इस बात से फर्क नहीं पड़ता कि विद्यार्थी को सही शिक्षा मिल भी रही है कि नहीं मिल रही है, उसका रिजल्ट में कोई इंप्रूवमेंट हो भी रहा है कि नहीं हो रहा है। बस भाई साहब नोट आना चाहिए, पैसा आना चाहिए, माल गिरते रहना चाहिए, बस उनको सिर्फ इस बात से मतलब रह गया। और इसका मैं उदाहरण भी आपको देता हूं कि जैसे अभी पूछा जाता है कि भैया कोटा क्या है, तो लोग बोलते हैं सर वो कोचिंग इंडस्ट्री का हब है, कोचिंग इंडस्ट्री का हब है। अब आपको नहीं लगता इस स्टेटमेंट में कुछ आपत्तिजन, आपत्तिजनक शब्द है? मतलब कोचिंग इंडस्ट्री, इंडस्ट्री, अब क्या हमारे शैक्षणिक संस्थान इंडस्ट्री बन चुके हैं?
टीचर जो फैकल्टीज होते हैं, जो सबसे सम्मान्य व्यक्ति होता है समाज का, क्या अब वो एक मजदूर हो गए हैं जो एजुकेशन नाम के प्रोडक्ट को वहां पर बना रहे हैं और वो संस्था उसको बेच रही है, उसको सेल कर रही है? और अगर ऐसा हो रहा है तो आपसे मैं ये सवाल पूछना चाहता हूं, क्या आपको लगता है ये सही है? मतलब जो किसी बच्चे का, किसी विद्यार्थी का एक मौलिक अधिकार है, उसका एक फंडामेंटल राइट है, राइट टू एजुकेशन, उस अधिकार को पाने के लिए उसे लाखों रुपए फीस के तौर पे पे करना पड़ता है, तब जाकर उसे वो अधिकार मिले, तो क्या उसे उस अधिकार को खरीदना चाहिए? आज यह सवाल उठता है और यह सवाल आप सभी से उठता है। मैं जवाब नहीं चाहता हूं, मैं चाहता हूं आप इस सवाल की गहराई को सोचें और आप बताएं कि क्या किसी व्यक्ति को उसका अधिकार पाने के लिए उसे क्या उस अधिकार को खरीदना चाहिए, और वो भी क्या कितनी फीस देकर? लाखों रुपए फीस देकर। आपको पता है कोचिंग इंडस्ट्रीज हो या बड़ी बड़े इंस्टीट्यूट्स हो जो अलग अलग शहरों में है, उनकी फीस क्या होती है। तो क्या आपको यह सही लगता है कि किसी भी विद्यार्थी को वो अधिकार लाखों रुपए खर्च करके खरीदना चाहिए? अब मुझे बाकी का तो नहीं पता, लेकिन इस श्रेणी में एक संस्था ऐसा है जो इसके बिल्कुल विपरीत सोच रखता है। सोच इस बात की कि हर विद्यार्थी का अधिकार है शिक्षा, तो यह अधिकार उसे हर संभव मिले। सोच इस बात की कि हर घर शिक्षा पहुंचे। सोच इस बात की कि माता पिता या अभिभावक अपने बच्चे को पढ़ा सकते हैं या नहीं पढ़ा सकते हैं, उनके एक बच्चे को वो शिक्षा जरूर मिले। सोच इस बात की कि माता पिता की आय और कमाई पर उनके बच्चों की शिक्षा मोहताज ना हो। इस सोच के साथ, बल्कि मैं कहना चाहूंगा इस संकल्प के साथ, दुनिया का एकमात्र चैनल magnet brains ने मुहिम चालू की है, हर घर शिक्षा और 100% free and complete education to every student. Free and complete education to every student. Magnet Brains की यह मुहिम है जिसमें हर घर पर शिक्षा पहुंचे और हर बच्चा, हर बच्चे को वो शिक्षा मिले, कोई भी बच्चा इस शिक्षा से अछूता ना रहे। फिर चाहे वो बच्चा, फिर चाहे वो विद्यार्थी केजी से लेकर ट्वेल्थ तक किसी भी क्लास का हो, वो किसी भी प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी कर रहा हो, फिर चाहे वो आईआईटी जेई हो, नीट हो, बैंकिंग हो, एसएससी हो, सीयूईटी हो, फिर चाहे वो हिंदी मीडियम का छात्र हो या इंग्लिश मीडियम का छात्र हो, magnet brains इंश्योर करता है कि छात्र की भाषा उसकी शिक्षा के बीच में रोड़ा या रुकावट नहीं बननी चाहिए। Magnet brains इंश्योर करता है कि छात्र जो भी हो, जिस किसी भी मीडियम का हो, चैनल से खाली हाथ ना जाए, क्योंकि हर श्रेणी, चाहे वो गवर्नमेंट एग्जाम हो या कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो प्राइवेट सेक्टर का, चाहे वो केजी से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक की कोई भी क्लास हो, सभी के लेक्चर्स जो है वो magnet brains की Website पे भी और magnet brains के यूट्यूब चैनल पर अवेलेबल है।
और अगर हम गुणवत्ता यानी कि क्वालिटी की अगर बात करें तो बिल्कुल स्वागत है। मैं आपको यह मौका देता हूं पूरे तरीके से कि कोई भी वीडियो आप magnet brains का और कोई भी उसी टॉपिक का वीडियो किसी भी दूसरी संस्था, किसी भी दूसरे बड़े चैनल का आप दोनों एक साथ प्ले करके देखें या बारी-बारी से प्ले करके देखें और खुद जान लें कि क्या क्वालिटी डिफरेंस आपको मिलता है magnet brains के वीडियोस में और अदर एक्स वाई जेड इंस्टीट्यूट्स या चैनल के वीडियोस में। और जब हम क्वालिटी गुणवत्ता की बात करते हैं तो सिर्फ ये नहीं कि वीडियो एचडी क्वालिटी में है कि नहीं है, वीडियो में कोई कलर इमेजेस या ऑडियोस वीडियोस क्लियर है कि नहीं है, सिर्फ यही शामिल नहीं होता। टीचर से जुड़ा हुआ कंटेंट, सवालों से जुड़ा हुआ लेवल, सवालों का स्तर, हर एक टॉपिक, हर एक थ्योरी का हर एक इंपॉर्टेंट टॉपिक, हर एक चैप्टर पूरे तरीके से मौजूद है कि नहीं है। और यह मैं मौका देता हूं कि आप बिल्कुल जाकर इन सब चीजों की गुणवत्ता चेक करें। बड़े इंस्टीट्यूट जिनके आपने नाम सुने हैं, जो लगता है बहुत बड़ा चैनल है, आप उनके साथ वही सेम टॉपिक का वीडियो कंपेयर कर कर देखें, आप खुद जान जाएंगे कि क्वालिटी का क्या डिफरेंस है। साथ ही magnet brains की इस मुहिम में आप समझ सकते हैं कि ये चैनल ऐसा चैनल नहीं है कि जो सिर्फ दो चार वीडियो से उठा है, जो सिर्फ दो चार वीडियोस डाल दिए और बोला कि यार ये चल गए, फेम पा लिया और अब हम लोग वीडियोस बनाते हैं। इस चैनल के पीछे कड़ी तपस्या, कई लोगों की मेहनत, कई लोगों की प्लानिंग और कई लोगों की स्ट्रैटेजी शामिल है, तब जाकर 70 लाख से भी ज्यादा लोगों का भरोसा इस चैनल के साथ जुड़ा है। और इसका प्रमाण इस बात से है कि 30,000 से भी ज्यादा वीडियोस चैनल पर मौजूद हैं, मोर देन 30,000। मतलब आप सोचिए कि 30,000 वीडियो के पीछे क्या मेहनत होती होगी, चाहे वो बैक एंड की टीम हो चाहे वो फ्रंट एंड की टीम हो, 30,000 प्लस वीडियोस बनाना अपने आप में एक बड़ा कीर्तिमान है, जिससे 70 लाख से भी ज्यादा लोगों का भरोसा जुड़ा हुआ है। और आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आपसे चाहूंगा कि आप भी इस मुहिम का हिस्सा बने। ये जो हर घर शिक्षा फ्री एंड कंप्लीट एजुकेशन की जो मुहिम है, आप इस, इस मुहिम का हिस्सा बने और आप बिल्कुल बन सकते हैं। अगर आप स्कूल प्रबंधन हैं, अगर आप स्कूल में कोई भी एक फैकल्टी के रूप में भी इस वीडियो को देख रहे हैं या किसी कोचिंग संस्था से जुड़े हैं, तो आपका स्वागत है। आप बिल्कुल magnet brains का कोई भी वीडियो अपने संस्था में इसको बिल्कुल प्ले कर सकते हैं, अपने किसी Website के साथ इंटीग्रेट कर सकते हैं, अपने किसी भी app या किसी भी डिवाइस के साथ एम्बेडेड कर सकते हैं और अपने संस्था के बच्चों को आप सेमिनार हॉल में, कंप्यूटर लैब में कहीं भी magnet brains के वीडियोस दिखा सकते हैं।
अगर आपको लगता है कि आपके यहां कोई विषय का टीचर्स अवेलेबल नहीं है, अगर आपको लगता है कि कोई पर्टिकुलर विषय, कोई पर्टिकुलर सब्जेक्ट में कोई टीचर प्रॉपर टाइम नहीं दे पा रहा है, तो magnet brains आपको 100% बिल्कुल वो वीडियो चलाने की परमिशन देता है, बिल्कुल वो वीडियो चलाने की अनुमति देता है। इनफैक्ट हम तो चाहते हैं कि आप इस मुहिम का हिस्सा बने। ऑलरेडी magnet brains ने दो से दो कंपनियों के साथ अभी एमओयू साइन कर लिया है। अगर आप भी एमओयू के लिए इंटरेस्टेड हैं तो आप बिल्कुल उसको भी साइन कर सकते हैं। और अगेन रिपीट करते हैं, क्योंकि मुहिम है फ्री एजुकेशन की, तो इसमें कोई भी, कोई भी मोनेटाइजेशन इन्वॉल्व नहीं है, यानी कि किसी भी रूप में पैसे का कोई लेन देन इन्वॉल्व नहीं है। तो आप बिल्कुल बिना हिचके, बिना किसी फिक्र के और बिना ये चिंता रखे कि टाई अप करना है तो यार पैसे तो कितने लेंगे ये लोग, कितना फ्रेंचाइजी कॉस्ट देंगे, ऐसा बिना कुछ सोचे आप लोगों का स्वागत है। आप बिल्कुल इस मुहिम का हिस्सा बन सकते हैं और हमारे videos, magnet brains चैनल के वीडियोस को आप अपने आप कहीं पे भी प्ले कर सकते हैं, सार्वजनिक तौर पर आप इसको प्ले कर सकते हैं और अपने आप के बच्चों को एक बेहतर शिक्षा दे सकते हैं। तो बेहतर शिक्षा की इसी मुहिम के साथ, इसी मुहिम को आगे बढ़ाते रहेंगे, क्योंकि देखिए चैनल तो रहेगा, हम बदलेंगे, हमारे पीछे नई पीढ़ी आएगी, नए टीचर्स आएंगे, नए प्रबंधन, नए मैनेजर्स होंगे चैनल के, नया मैनेजमेंट होगा, लेकिन ज्ञान का यह भंडार, ज्ञान का यह समंदर हमेशा मौजूद रहेगा अपने विद्यार्थियों को शिक्षित करने के लिए, हर बच्चे को उसकी बुनियादी जरूरत शिक्षा देने के लिए। तो magnet brains की इसी मुहिम का हिस्सा बनने के निवेदन के साथ मैं आज्ञा चाहूंगा आपकी, और कमेंट करके अगर आपके कोई भी डाउट्स हो, कोई भी क्वेरीज हो, तो बिल्कुल आप अवश्य कमेंट, कमेंट करके मेरे को बताएं और उसके जवाब आपको 100% magnet brains की टीम की तरफ से जरूर मिलेंगे। बाकी स्वागत है इस मुहिम में, हर घर शिक्षा पहुंचे इस संकल्प के साथ हम लोग विदा लेते हैं। जय हिंद, thank you so much.